आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़बरदस्त है और हम बात करने वाले हैं कि रिपीटिशन अगर आपके मोबाइल में किसी नंबर का होता है तो उसका बेसिकली अर्थ क्या होता है और कितने तक हमें रिपीटिशन रखना चाहिए और कितने तक हमें नहीं रखना चाहिए, इवन कहाँ रखना चाहिए, किस तरह से करना चाहिए, सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत अच्छी साउंड कर रही है आप लोगों को, प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखें, साथ साथ चैनल को लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें। और मेरा जो नंबर है, अगर आप एनालिसिस करना चाहते हैं तो वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, साथ साथ आपकी स्क्रीन पर भी चल रहा है। इससे पहले काफ़ी सारे वीडियोस क्रिएट किए हैं जिसमें मैंने आपको बताया है कि चार अंक जो होते हैं आपके मोबाइल के वो आपको क्या कहते हैं। बहुत सारे वीडियोस बने हुए हैं, मैं आपसे बोलूँगा कि जो प्लेलिस्ट है उसको ज़रूर देखें और अगर आप एनालिसिस कराएंगे तो आपको फ़ीस वहाँ देनी पड़ेगी, ये ध्यान आप रखिएगा। और एक दो तीन बातें मैं इसमें और क्लियर करूँगा। देखिए, mobile number जो होता है वो डिपेंड करता है कि आपका जो बर्थ नंबर है वो क्या है और आपका लाइफ पाथ नंबर क्या है, इस पर डिपेंड करता है। यहाँ पर कुछ न्यूमरोलॉजिस्ट ये मानते हैं कि बर्थ नंबर वाला जो mobile नंबर होता है उसको पर्सनल में रखना चाहिए और life path नंबर वाले को बिजनेस या प्रोफेशनल तरीके से इस्तेमाल करना किया जाना चाहिए। मेरा डिफरेंस है थोड़ा सा, मैं मानता हूँ कि आपको दोनों ही नंबर को, या तो आप दोनों नंबर का जो फ्रेंडली नंबर है उसकी तरफ आप लेकर जाइए उसको, या अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल एक बर्थ नंबर सिक्स है और लाइफ पाथ नंबर थ्री है, तो ये दोनों में आपस में एक दूसरे के एंटी हैं, तो आप ना तो सिक्स पे रख सकते हो ना ही आप थ्री पे रख सकते हो। तो उस केस में आपको म्यूचुअल नंबर्स कह लो या न्यूट्रल नंबर्स कह लो, उसकी तरफ आपको जाना चाहिए। और नंबर जो है फिर आपको ऐसा रखना चाहिए जो आपके बर्थ नंबर और एलपी यानी कि लाइफ पाथ नंबर से कहीं ना कहीं मैच खाता हो और दोनों में प्रॉब्लम क्रिएट ना करे। अब सिक्स नंबर से ऐसा तो है नहीं कि अगर ऑफिस की कॉल अगर आपकी आएगी तो आप छः नंबर पे आपका जो नंबर है आ, वो आप उस पर कॉल नहीं उठाओगे या बात नहीं करोगे। तो मेरा ये मानना है, बाकी जो लोग यूट्यूब पे वीडियोस क्रिएट कर रहे हैं वो उनकी अपनी एक्सपीरियंस है, मेरे अपनी जो एक्सपीरियंसेस हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। आपके ऊपर बहुत सारी चीज़ें लागू होती हैं, इस वजह से आप मुझे प्यार देते हैं, बहुत अच्छे कमेंट करते हैं। इस तरह से बनाइए, कहीं पर गलती करूँ, कहीं पर कुछ लगे आपको डाउट तो आप मुझे रेक्टिफाई भी कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। आप लोगों के सजेशंस इनवाइटेड हैं हमेशा, क्योंकि ये एक ऐसी विध है, विद्या है जिसमें हम हमेशा सीखते हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। अगर कहीं कुछ डाउट क्रिएट होता है तो आप कमेंट करिए, मैं रिसर्च करूँगा और फिर आपको बताऊँगा।
तो repetition numbers in mobile numerology, साथ साथ मैंने आपको बता दिया कि आपका जो Mobile Number होता है वो आपके बर्थ और आपके एलपी यानी कि लाइफ पाथ नंबर से मैच करता हुआ होना चाहिए। फैक्टर्स कई तरीके के होते हैं, आ, जैसे कि कुआ नंबर से भी हम लोग सिंक्रोनाइज कर देते हैं। कई बार हम लोग पिनेकल का भी देख लेते हैं कि पिनेकल इस समय कौन सा चल रहा है और ये नंबर देना सही होगा या नहीं होगा। बहुत सारे चेक्स होते हैं, वो हम लोग जब एनालिसिस करते हैं तो हम देखते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं एक एक करके कि नंबर वन से लेके हम नंबर नाइन तक का रिपीटिशन बात करेंगे। देखो, कोई भी नंबर है वन से लेके, जैसे वन एक बार आया, दो बार आया, तीन बार आया, चार बार आया, पाँच बार आया, छः बार आया, सात बार आया। देखो, सीधी सी बात है, मैं अगर आपसे कहूँ कि आपको रोज़ छोले भटूरे खाने हैं तो आप एक दिन खा लोगे, दो दिन खा लोगे, तीन दिन खा लोगे, चार दिन खा लोगे, पाँचवें दिन आप या तो आपकी तबीयत ख़राब हो जाएगी या आप मेरे से झगड़ा कर लोगे कि यार क्या तरीके हैं तुम्हारे ये कि रोज़ तुम मुझे छोले भटूरे खिला रहे हो, मुझे मारने का इरादा है तुम्हारा। तो आप समझ गए होगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। देखिए, कोई भी नंबर है या कोई भी चीज़ है ज़िंदगी में, वो अगर एक्सेसिव रूप में हो जाती है तो आपको प्रॉब्लम ही क्रिएट करती है। तो अगर आपके शरीर में चीनी की मात्रा ज़्यादा बढ़ जाती है तो आप डायबिटीज़ से पीड़ित हो जाते हैं और फिर आपकी चीनी बंद हो जाती है। तो मतलब ये कि जिस चीज़ से आपको प्यार होता है वही चीज़ आपको त्याग करनी पड़ती है, आपको प्रॉब्लम वहाँ पर क्रिएट हो जाती है। तो यहाँ सवाल उठता यह है कि अगर कोई नंबर है तो उसे कितनी बार रखें। देखिए, मेरा अपना मानना है कि मैं किसी आ, का यहाँ दिल नहीं दुखा रहा हूँ, किसी के अगेंस्ट नहीं बोल रहा हूँ। मेरा अपना मानना है कि वन या कोई भी नंबर तीन तक आए तो ठीक है, अगर तीन से ज़्यादा अगर आ रहा है या चार भी मान लो किसी किसी केस में आ, तो भी ठीक है, लेकिन चार से ऊपर जैसे निकलेगा तो वो जो उस प्लानट की जो एक पॉजिटिविटी थी या जो भी चीज़ें थी वो एक्सेसिवनेस में वो आपको एक प्रॉब्लम क्रिएट यहाँ पर करेगी। तो यहाँ पर हम चार तक की ही बात इस सेशन में करेंगे। किसी दिन हम पाँच एक सेशन में आपको क्रिएट करके दूंगा जिसमें हम पाँच आप बार आ रहा है, छः बार आ रहा है, सात बार आ रहा है, उसके बारे में बताऊंगा। तो नंबर वन अगर आपका एक बार आता है तो क्या वो डिपेंड करता है, बस आप बने रहना लास्ट तक वीडियो में और इस वीडियो को आगे से शेयर ज़रूर कर देना अपने दोस्तों के साथ। और हाँ, मेरा टेलीग्राम का ग्रुप है उसको ज़रा ज्वाइन कर लेना, क्योंकि कई बार क्या होता है कि बहुत सारे लोग वीडियो नहीं देख पाते हैं, तो वो टेलीग्राम पे जाके वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि ये वीडियो सारी वहाँ पे सेव हो रही हैं, तो आप वहाँ पे जाके इसको देख सकते हैं। देखिए, अगर वन जो है वो एक बार आ रहा है आपके मोबाइल में, लास्ट में आ रहा है या बीच में आ रहा है, तो यहाँ पर ऐसे जो व्यक्ति हैं, मान लीजिए लास्ट के जो चार नंबर थे, लास्ट के जो चार नंबर थे उसमें वन यहाँ पर आ रहा था, तो ऐसे जो लोग होते हैं वो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाते। और अगर लास्ट में बिल्कुल नंबर आ रहा है तो ऐसे लोगों को दूसरी की बातों को समझने में भी डिफ़िकल्टी होती है। ऐसे जो लोग होते हैं वो थोड़े से कम बोलने वाले होते हैं, मतलब एक बार जो है वो आया, ठीक है।
बट अगर सेम केस है कि अगर दो बार आया, मतलब एक बार यहाँ आ गया, एक बार यहाँ आ गया, तो क्या अच्छी बात होती है? अच्छी बात ये होती है कि ये कम्युनिकेशन में अच्छे होते हैं, साथ साथ कम्युनिकेटिव होते हैं, बहुत ज़्यादा बात करने वाले भी हो सकते हैं और थोड़ा ईगो का प्रॉब्लम इनके साथ आता है। अगर सिंगल वन है तो थोड़ा सा एक्सप्रेसिव नहीं होंगे और थोड़ा डिफ़िकल्टी रहेगी बात करने में। लेकिन हाँ, ये ज़रूर कहूँगा डबल वन के केस में कि ये लोग थोड़ा सा कम बोलते हैं, लेकिन जिसके साथ बोलते हैं उसके साथ खूब बोलते हैं। मतलब इनका एक एक दायरा है कि जिनके साथ कम्युनिकेट करना है और किसी के साथ कम्युनिकेट नहीं करना है, ये इनके साथ है। वहीं अगर ये वन जो है थ्री टाइम्स आ गया, वन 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 हो गया, तो ऐसे जो लोग होते हैं आ, कई बार देखा कि बहुत ज़्यादा बोलेंगे और कई बार ऐसा होगा कि मतलब चैटर बॉक्स भी बोल सकते हो आप इन्हें, और कई बार ऐसा होगा कि बिल्कुल रिमेन साइलेंट हो जाएंगे और बहुत ज़्यादा अनकम्युनिकेटिव हो जाएंगे, मतलब कट ऑफ कर लेंगे आपसे। तो अगर आपके साथ ऐसा होता है कि आप कभी तो बहुत ज़्यादा, कभी धूप है तो कभी शाम है, वो वाली सिचुएशन इनके साथ रहती है। और अगर आ, तीन बार आ रहा है तो मैं बोलूँगा कि आ, ठीक है, लेकिन बहुत ज़्यादा कई बार रिलेशनशिप में इश्यूज़ जो हैं वो देखने को यहाँ पर मिलते हैं। आ, वहीं पर अगर चार बार ये आ जाता है तो क्या इंडिकेशंस हमें मिलते हैं? देखिए, अगर चार बार आ जाता है तो कई बार मिसअंडरस्टैंडिंग्स जो होती हैं वो यहाँ पर बढ़ जाती हैं और ऐसे लोगों को थोड़ा सा रिलैक्स करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, रेस्टलेस होते हैं और कई बार देखा जाता है कि अनऑर्गेनाइज्ड होते हैं और मोस्ट ऑफ द टाइम्स थोड़ा सा हाइपर टेंशन रहती है, हाइपर रहते हैं, जिसकी वजह से दिक्कत आती है। आ, लेकिन एक चीज़ अच्छी ये होती है कि अगर ये मतलब ये मैं हमेशा कहता हूँ ना कि मोबाइल जो नंबर है वो किस पर्पस के लिए आप यूज़ कर रहे हो वो डिपेंड करता है। तो अगर ये नंबर चार किसी के में आ रहा है, वन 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 फोर बार आ रहा है, तो ये उन लोगों के लिए अच्छा है जो स्टेज पर जाते हैं। तो ऐसे जो लोग होते हैं वो कंफर्टेबली स्पीचेस डिलीवर कर देते हैं, तो ये हमें देखने को मिलता है। इसके साथ साथ अगर हम नंबर दो की तरफ चलें तो नंबर दो किसको रिप्रेजेंट करता है? मून को, और ये करता है सन को। तो हम कह सकते हैं कि चार बार अगर आ रहा है, तीन बार तक तो ठीक ठीक है, आ, बल्कि दो बार ही रहे तो ज़्यादा बेटर है, लेकिन अगर तीन बार आ रहा है तो थोड़ा सा अप एंड डाउन कम्युनिकेशन में देखने को मिल सकता है और कभी-कभी बहुत ज़्यादा बात और कभी-कभी बिल्कुल बात नहीं, रिमेन साइलेंस वाली बात आ जाती है। वहीं अगर हम नंबर दो की बात यहाँ पर करें तो ये सेंसिटिव होते हैं, क्योंकि नंबर दो, दो है वो एक तरीके से रिप्रेजेंट करता है माता जी को भी, तो ये सेंसिटिव होते हैं और जो हर्ट होने की जो स्थिति है वो इनकी जल्दी होती है। और ये इनके अंदर एक गुण जो है देखा जाता है कि आप देखना अपने मोबाइल में कि गुण है ये इनका कि ये लोग ना कनिंग पीपल को बहुत जल्दी ही एनालाइज कर लेते हैं कि हाँ ये बंदा बहुत चालू चालाक है। नंबर दो अगर हैं तो सेंसिटिव, इमोशनल ये रहेंगे, दो बार अगर दो आ रहा है, और काफ़ी ब्राइट होंगे, इंट्यूटिव होंगे, लेकिन मूड जो है वो स्विंग होता रहेगा। थ्री टाइम अगर आ रहा है तो ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो जाएंगे और इम्पेशेंट हो जाएंगे, और इन कई बार देखा जाएगा कि थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक रहेंगे और इनको हैंडल करना आसान नहीं होगा। वहीं अगर चार बार आ रहा है, मतलब दो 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 की फॉर्मेशन अगर आई है, दो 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 की फॉर्मेशन मोबाइल में आ रही है, या दो कई बार रिपीट हो रहा है, चार बार रिपीट हो रहा है, तो हम ये कह सकते हैं कि ये लोग थोड़ा सा अकेला रहना पसंद करेंगे, कम बात करेंगे और अपने ही ख्यालातों में, जिसे हम कह सकते हैं ना खो जाना, वो वाली सिचुएशन इनके साथ आएगी। मैं कह सकता हूँ कि थोड़े से ओवर इमेजिनेटिव यह होते हुए मुझे दिखाई देंगे, और जिसकी वजह से इन्हें कुछ प्रॉब्लम्स का सहारा भी, मतलब सहारा तो क्या ही कहूँगा, थोड़ा प्रॉब्लम्स इन्हें आती हैं। तो यहाँ पर दो अगर दो बार तक आ रहा है तो ठीक है, तीन बार आ रहा है तो सेंसिटिव ज़्यादा हो जाएंगे और हैंडल करना कई बार मुश्किल हो जाएगा। बाकी तो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि क्या सिचुएशन आपके साथ ऐसी होती है या नहीं होती है। बात करते हैं तीन नंबर की, जो कि है जुपिटर, यानी कि गुरुजी हमारे। तीन बार आ रहे हैं तो भैया, ए, वो सॉरी, एक बार आ रहे हैं अगर, तो एक्सेलेंट मेमोरी रहती है और इनके जो गोल्स होते हैं वो बहुत क्लैरिटी वाले होते हैं। वहीं पॉजिटिव और नेचुरली इनके अंदर एक लीडरशिप की क्वालिटी आपको देखने को मिलती है। टू टाइम्स अगर आ रहे हैं तो क्रिएटिव रहते हैं और एक्सप्रेसिव रहते हैं और अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस करना बहुत अच्छे से जानते हैं। आ, तीन बार आ रहा है तो इमेजिनेटिव रहेंगे और डिफ़िकल्ट हो जाएगा थोड़ा सा आ, कि अपनी जो इनकी बातें हैं उसको रियल वर्ल्ड के साथ इमेजिनेट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। मतलब इनकी जो थिंकिंग होती है वो रियल वर्ल्ड के साथ थोड़ा मैच कर नहीं कर पाती और ये एक तरीके से ड्रीमर काइंड ऑफ पर्सन होते हैं। तो तीन बार अगर आ रहा है तो थोड़ा प्रॉब्लम ये आपको क्रिएट कर रहा है। वहीं चार बार अगर आ रहा है तो ओवर एक्टिव हो जाते हैं और आ, बहुत ज़्यादा ऐसा प्रिटेंड करते हैं कि बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल पर्सन है और बहुत ज़्यादा ओवर एक्टिव, मतलब अननेसेसरीली ये ऐसे कामों में अपने आप को इंक्लूड कर लेते हैं जहाँ पर ज़रूरत इनकी इतनी ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि तीन अगर दो बार आ रहा है तो ठीक है, लेकिन दो बार से ज़्यादा अगर आ रहा है तो प्रॉब्लमेटिक है। बाकी आप कमेंट करके मेरे को बताते रहिए कि किस हिसाब से है।
चार नंबर यानी कि राहु, अगर राहु आपके पास एक फॉर्मेशन में है तो वेरी नीट एंड क्लीन रहना पसंद करेंगे और अपनी जो सराउंडिंग्स हैं उनको थोड़ा सा अच्छा करने की कोशिश करेंगे और एक सिस्टमेटिक वर्क करना पसंद करेंगे। और अगर दो टाइम आ रहा है तो क्रिएटिव और आर्टिस्टिक गुण इनके अंदर देखने को मिलेंगे और ऐसा काम करने में ये बड़ा ही अपने आप को सहज महसूस करेंगे और जो मैटरिस्टिक चीज़ें होती हैं उसके अंदर इनका इंटरेस्ट काफ़ी रहेगा। तीन नंबर, तीन टाइम अगर चार आ रहा है मोबाइल में तो इनकी जो एनर्जी है वो रॉन्ग डिसीजंस में जाती हुई दिखाई देगी और ये हार्डवर्क तो करेंगे लेकिन दिशाहीन हो जाएंगे। आ, ये फिजिकल वर्क्स उस समय अच्छा कर पाएंगे और ये वो काम अच्छा कर पाएंगे जो इनके हाथ में होगा। अगर इन्होंने अपनी एनर्जीज़ को कुछ ऐसे चीज़ों में लगा दिया जो नेगेटिव ट्रेंड्स में जा रही हैं तो इनको वर्स रिजल्ट्स देखने को मिल सकते हैं। वहीं चार बार अगर आ रहे हैं तो ये ऐसी जॉब करना पसंद करेंगे या ऐसी जॉब में होंगे जो लेबर्स वाली जॉब होगी जहाँ पर एक्स्ट्रा काम इन्हें करना पड़ेगा। तो कह सकते हैं कि दो बार तक तीन बार तक थोड़ा थोड़ा ठीक है, लेकिन उसके ऊपर अगर जा रहा है मामला तो मुझे नहीं लगता कि कुछ खास आपको रिजल्ट इसमें मिलेंगे। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और अगेन मैं बोल रहा हूँ, बार बार बोल रहा हूँ कि ये एक जनरल ट्रेंड आपको दे रहा हूँ। मूलांक और भाग्यांक के हिसाब से ये जब हम लोग चेक करते हैं तो थोड़ा थोड़ा चेंज हो जाता है, आ, क्योंकि हो सकता है कि किसी के लिए ये चीज़ ख़राब है तो किसी के लिए वो चीज़ अच्छी है, और किसके लिए अच्छी है वो उसके मूलांक और भाग्यांक के अकॉर्डिंग यानी कि बर्थ नंबर और आपके लाइफ पाथ नंबर के अकॉर्डिंग यहाँ चलता है। पाँच की बात करते हैं तो यहाँ पर ये होता है बुध का नंबर। तो अगर एक बार आ रहा है तो हाँ, मैं ये कह सकता हूँ कि ये फ्रीडम पसंद करते हैं रिलेशनशिप में, वर्क में भी, और मतलब चाहे काम करें चाहे रिलेशनशिप में रहें, दोनों में ये फ्रीडम पसंद करते हैं। आप इन्हें बहुत जल्दी गिरा नहीं सकते और बहुत केयरिंग वेल बैलेंस किस्म के लोग होंगे, साथ साथ अप्रोच करेंगे और मोटिवेट करते रहेंगे दूसरों को। अगर दो टाइम आ रहा है तो डिटरमिनेड रहेंगे, हार्ड वर्किंग रहेंगे, अपने काम को बहुत ही अच्छी तरीके से अपने काम को निपटाएंगे। वहीं आ, दो टाइम अगर चल रहा है, आ, ये लोग आ, बोल सकता हूँ कि टू द पॉइंट बात करेंगे। तीन टाइम अगर आ रहा है तो कई बार ये ऐसी कुछ बातें करेंगे जिसकी कोई भी आ, वजूद नहीं है, या कहूँ कि सोचे बिना बोल दिया, कुछ भी बोल दिया, तो वो सिचुएशंस इनके साथ आएगी। अच्छा, नंबर चार में और नंबर वन में एक बात रह गई है, मैं आपको रिपीट कर देता हूँ। अगर चार बार नंबर आ रहा है तो उसमें वाणी दोष भी लग जाता है। वो मैंने अभी मेरे जो नोट्स हैं मैंने उसमें ये पाया कि वाणी दोष भी उसमें लग जाता है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो नंबर तीन बार अगर आ रहा है पाँच आपके मोबाइल में, तो ये कुछ ऐसे जगहों पर पसंद करेंगे जाना जो कि थोड़ी सी अलग तरीके की होंगी। जैसे फॉर एग्जांपल कोई नैनीताल जाता है, कोई मुंबई जाता है, तो कोई कहीं जाता है। ये ऐसी जगहों को तलाश करेंगे जहाँ लोग कहीं नहीं जाते, ये एडवेंचर की तलाश में यहाँ पर रहेंगे। वहीं चार बार अगर आ रहा है तो चोट लगने की संभावनाएँ ज़्यादा बनती रहती हैं और थोड़े से इम्पल्सिवनेस इनके अंदर ज़्यादा आ जाती है। तो आप खुद ही जजमेंट करेंगे कि कितनी बार आपको रखना है, कितनी बार आपको नहीं रखना। आप बताना मुझे कमेंट करके कि आपके मोबाइल में कितनी बार कौन सा नंबर है और आपके ऊपर कितनी बातें इस पर लागू हो रही हैं। छः नंबर की बात करें तो वीनस का नंबर है, यानी कि शुक्र का नंबर है ये, तो वीनस का नंबर हमारे पास आ गया है। तो यहाँ पर अगर एक बार आ रहा है तो फैमिली के क्लोज रहेंगे और अपने फैमिली के साथ प्लेजेंट सराउंडिंग्स को बनाते रहेंगे। ये लोग अच्छे एडवाइज़र होते हैं और हमेशा दूसरों की एडवाइस भी लेना पसंद करते हैं, साथ साथ दोस्तों के साथ नए नए कॉन्टेक्ट्स बनाना भी पसंद करते हैं। टू टाइम्स अगर आएगा तो पेरेंट्स डोमिनेटिंग होंगे थोड़े से आ, और थोड़ा सा सीजनल रहेगा और टेम्परामेंट जो है रहेगा वो वेरी करता रहेगा। मतलब इनके टेम्परामेंट को आप जज नहीं कर सकते कब ये क्या कर दें, तो थोड़ा सा सीक्रेटिव हो जाएंगे। थ्री टाइम्स अगर आ जाएगा तो शॉर्ट टेम्पर्ड हो जाएंगे और कई बार ऐसे कंट्रोल करना इन्हें थोड़ा सा मतलब मुश्किल हो जाएगा। एंड जो थ्री टाइम्स में जब हम जाएंगे सिक्स के केस में तो इनका जो भी क्रिएटिवनेस है या मतलब कुछ भी है उसको थोड़ा सा एक तरीके से मुझे लगता है कि थोड़ा सा चैनलाइज करना पड़ेगा या कहूँ उसको मोटिवेट कराना पड़ेगा, तब जाके ये चीज़ चलेगी। वहीं अगर चार बार आता है तो हाईली इमोशनल होंगे और हाईली क्रिएटिव ज़रूर होंगे, लेकिन ऐसे चाइल्डिश बिहेव करेंगे कि मैच्योरिटी लेवल जो होगा कम होगा उसमें, और इनको प्रॉपर गाइडेंस इन्हें ज़रूरी होगी और जो भी ये आ, मतलब जो भी फील्ड में जाएंगे उसमें इन्हें प्रॉपर गाइडेंस की ज़रूरत इन्हें पड़ेगी। तो अगेन आप समझ रहे होंगे किस तरह से चल रहा है। अब आते हैं सेवन पे, यानी कि केतु पे। तो अगर एक है तो ऐसे जो लोग होते हैं आ, वो अपनी गलतियों से सीखते हुए आगे चलते हैं और हमेशा कुछ भी लूज़ अगर ये करते हैं तो किसी भी पर्सन को ज़्यादा उस चीज़ का एहसास नहीं दिलाते हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि अगर किसी ने छोड़ दिया तो बहुत ज़्यादा उसके पीछे पड़ जाए, नहीं, बस ठीक है, इनकी रिलेशनशिप्स में ये प्रॉब्लम्स देखने को आती हैं। वहीं अगर दो टाइम्स आ रहा है तो learning from the experience, learning from the mistakes हम कह सकते हैं, और स्पिरिचुअल जो थिंग्स होती हैं, डबल सेवन मान लीजिए आपके मोबाइल में है कहीं पर या अलग अलग भी आ रहा है तो स्पिरिचुअल थिंग्स में आप रहेंगे। एंड थ्री टाइम्स अगर आपका आ रहा है तो इनर वॉइस जो होगी वो थोड़ा सा रहेगा, लेकिन इसमें फाइनेंशियल लॉसेज आपको देखने को मिल सकते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि ये नंबर आपने कब से लिया है, जब से लिया है तब से फाइनेंशियल लॉसेज हो रहे हैं या आप को अभी सडनली होने शुरू हुए हैं, तो ये डिपेंड करता है। फोर टाइम्स अगर आ रहा है तो हेल्थ में और होम में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आपकी यहाँ पर बनी रह सकती हैं। नंबर आठ की बात करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो ये आता है हमारा शनि। तो शनि जो वैसे भी स्टेबिलिटी का रहते हैं और शनि अगर अच्छे हैं तो बहुत अच्छे आपको रिजल्ट यहाँ पर देते हैं। तो यहाँ पर डिटेल और पसंद होता है, अगर आपके नंबर में ये चीज़ आ रही है तो आप बात लंबी कर सकते हैं और डिटेल करना आपको पसंद होगा। साथ साथ आप एक्टिव माइंड के होंगे और आपके पास बहुत सारे वेरिएशंस होंगे, आप एक प्रोजेक्ट के कई सारे वेरिएशंस बना सकते हैं। और अगर आपको कुछ ना कुछ नया आप तलाश में रहेंगे, रिसर्च हमेशा आप करते रहेंगे। और दो टाइम अगर आपके डबल एट आ रहा है तो थोड़ा ज़िद्दी बन सकते हैं आप, और आप जिस भी डिसीजन पर आप मतलब लेंगे, गलत हो सही हो, उस पर आप अडिग रहेंगे और थोड़े से लालची किस्म के भी यहाँ हो सकते हैं। थ्री टाइम्स अगर आ रहा है तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे नंबर्स हैं जिसमें ट्रिपल एट की फॉर्मेशन हमें देखने को मिलती है। तो एक्सीलेंट बिजनेसमैन होते हैं ऐसे लोग जिनके पास ट्रिपल एट की फॉर्मेशन होती है एंड ये अपने पास से बेस्ट निकालने की कोशिश करते हैं और लग्जरीज़ भी इनके पास होती हैं और बस ये रेस्टलेस कई बार हमें देखने को मिलते हैं। तो बिजनेसमैन तो भैया जो होगा वो चैन से तो बैठेगा नहीं, तो उस चीज़ को तो हम निकाल देते हैं। तो ट्रिपल एट अगर है तो कहीं ना कहीं थोड़ा आपको राहत मिल जाएगी बिजनेस के केस में, पर्पस के केस में। चार टाइम चार टाइम अगर आ रहा है तो ट्रैवल करना पसंद होगा और रेस्टलेस तो होंगे ही होंगे। बट कई बार ये देखा जाता है कि जब आठ चार बार आता है तो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ भी थोड़ी सी बढ़ जाती हैं और और वो जो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ होती हैं वो थोड़ी सी घर से बाहर की होती हैं। ये देखने को मिला है। बाकी तो आप बताएंगे कि आपके पास क्या है। माइंड थोड़ा सा जो होता है ना अनयूजुअल हो जाता है। अब ये जो होता है मार्स होता है, यानी कि मंगल हम इसको बोलते हैं नाइन नंबर को। वीडियो को लाइक नहीं किया है और अगर आपने रिलेट किया है इस वीडियो से तो आप लाइक करिएगा और एक सुपर थैंक्स का ऑप्शन आपको इस वीडियो में मिलता है। अगर आप कुछ सपोर्ट करना चाहें मुझे तो आप सुपर थैंक्स मुझे दे सकते हैं इसमें। नाइन नंबर यानी कि एनर्जी का नंबर है और इनका जो मेंटल लेवल होता है बड़ा एनर्जेटिक होता है और ये इंटेलिजेंस इनके अंदर काफ़ी हद तक देखने को मिलती है। और अगर दो टाइम्स आ रहा है तो क्रिटिकल हो जाते हैं, किसी को किसी पर जल्दी विश्वास नहीं करते और सिर्फ इस बात पर देखते हैं कि जांचते हैं, परखते हैं, तोलते हैं, उसके बाद बात करते हैं, चीज़ों को देखकर आगे बढ़ते हैं। तो दो टाइम आता है, वन टाइम आता है, दैट इज़ वेरी गुड, कोई प्रॉब्लम्स उसमें आपको नहीं है। थ्री टाइम्स आ रहा है तो आइडियलिस्टिक पर्सन होते हैं और कई बार सिचुएशंस को बढ़ाने वाले होते हैं। सिचुएशन शांत हो गई, प्रॉब्लम ख़त्म हो गई, लेकिन ये बीच में से कोई बात नहीं आएंगे निकाल के और उसको थोड़ा सा एग्जिटेट कर देंगे, तो ये होता है इनके साथ। एंड अगर चार बार आ रहा है तो ये लोनर होते हैं। आपने देखा होगा आ, कि आ, मतलब पारिवारिक जिसे हम बोल सकते हैं ना कि पारिवारिक चीज़ें इनको नहीं मिलती, या रिश्ते नाते जो होते हैं, बहुत सारे रिश्ते नाते होंगे लेकिन फिर भी अकेले होंगे, कोई प्रॉब्लम आ रही है तो खुद ही सॉल्व करना है, तो ये रहता है। और अगेन इन्हें भी एक कांस्टेंट मोटिवेशन की ज़रूरत पड़ती है कभी ना कभी। अगर तीन बार आ रहा है या चार बार आ रहा है तो उसमें इनको कांस्टेंट एक मोटिवेशन चाहिए, चैनलाइज करना पड़ता है, स्केल करना पड़ता है कि ये बंदा कहाँ जा रहा है। बट इनमें अच्छी बात ये होती है कि जब ये चैनलाइज कर लेते हैं तो बहुत एनर्जी के साथ वर्क करते हैं और क्विक डिसीजंस के साथ आगे चलते हैं। तो ये एक से लेकर नाइन तक का Repetition मैंने आपको बताया, आप कितना रिलेट कर पाए, कितना नहीं कर पाए, आप पे लागू हुई बात नहीं हुई, सब कुछ मुझे बताओ कमेंट करके, क्योंकि जैसे मैंने बोला कि आपको सिखाने का मतलब है अपनी परीक्षा देना। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है कहीं पर भी तो लाइक आप ज़रूर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। और आपको इतना समझ में आ गया होगा कि तीन तक तो ठीक है, लेकिन तीन से ज़्यादा अगर हम जा रहे हैं तो प्रॉब्लम्स थोड़ी सी क्रिएट यहाँ पर हो रही हैं। अब सवाल सबसे बड़ा ये उठता है कि जो भी कॉम्बिनेशंस हम बनाते हैं या हम मैं आपको जो बताता हूँ, जो पर्सनल एनालिसिस बताता हूँ, वो नंबर नहीं मिलते। अब उसका मैं कुछ नहीं कर सकता क्योंकि वो एक तरीके से जो भी कंपनीज़ हैं उनके ऊपर डिपेंडेंट हैं। तो अगर आपको पूरा नंबर नहीं मिल पाता है जो कॉम्बिनेशंस मैंने आपको पर्सनल एनालिसिस में दिए हैं, तो आप कोशिश किया करो कि जो लास्ट के जो चार नंबर हैं वो तो आपके पास कम से कम से कम ढंग के हो जाएं, क्योंकि ये जो लास्ट के चार नंबर हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। बाकी तो पूरा नंबर तो खैर नंबर इंपॉर्टेंट पूरा है, लेकिन अगर नहीं मिल रहा है तो कम से कम चार नंबर जो आपका पर्पज़ है, मतलब आपको नौकरी लेनी है, आपको बिज़नेस बढ़ाना है, आपको मनी अट्रैक्ट करनी है, आपको सिविल सर्विसेज में जाना है, आपको किसी में भी जाना है, तो वो जो लास्ट के चार नंबर हैं जिसमें दो नंबर आपके हैं जो मैंने आपको पिछली वीडियो में एक बताया था, और दो नंबर सामने वाले के हैं, तो वो उसको अगर आप ले आएँ तो ज़्यादा बेटर है। पूरा नंबर नहीं मिल रहा है तो कोई बात नहीं है, लेकिन लास्ट के चार नंबर अगर आपको मिल जाए तो बेहतर है। अच्छा, एक सिचुएशन और मेरे से पूछी गई थी कमेंट करके कि सर जो नंबर करंट नंबर है मेरा, जो मेरा आधार से भी लिंक है, पैन से भी लिंक है, उसका क्या करूँ? तो देखिए सर, ये तो ऐसा है कि चेंज हो जाते हैं, लेकिन इमीडिएट चेंज मत करिए। कोई भी नंबर आप ले रहे हैं, मैं सजेस्ट कर रहा हूँ या कोई और सजेस्ट अगर आपको कर रहा है, तो इमीडिएट चेंज नहीं करने हैं। छः महीने एक साल आपको नंबर चलाना है और जिस दिन से वो चलाना स्टार्ट करोगे उसे नोट कर लो, देखो कि वो नंबर लेने के बाद उस नंबर पे किस तरह की कॉल आई, कितना आपको बिजनेस मिला, क्या हुआ। जब आपको लग जाए, आप माइंडली प्रिपेयर हो जाओ कि हाँ अब ये नंबर ही रखना है, इसमें और कहीं कोई प्रॉब्लम्स मुझे नहीं करनी है, देन आप फिर चेंजेस कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको अपडेट करने पड़ेंगे। बट इमीडिएट नहीं है कि अभी लिया और सब जगह आपने चेंज कर दिया, वो कोई नेसेसिटी नहीं है आपकी, आप जो है धीरे धीरे कर सकते हैं। एक चीज़ मैंने और आपको बताई है कि आपको कोई नंबर अगर सूटेबल नहीं है और आपको पता है कि वो नंबर सूट नहीं कर रहा, जैसे फॉर एग्जांपल मेरा ही नंबर है जिस पे मैं आप लोगों से इंटरेक्ट करता हूँ, तो आप उसे साइलेंट मोड पर डाल दो, आप उस पर कॉलिंग रिसीव मत करो, आप उसे एयरप्लेन मोड पर डाल दो, सिर्फ उसका व्हाट्सएप चला कर रखो। आप उससे उतना ही काम लो जितना आपको ज़रूरी है, आप उससे चैटिंग बॉक्स बात करो ही मत। तो ये छोटे से आपके उपाय होते हैं, ये करिए। बाकी कमेंट करके बताइए। मुलाकात होगी नई वीडियो में, और वीडियो अब आठ बजे ही डालूंगा क्योंकि चार बजे वीडियो डालने में कोई फ़ायदा मुझे हुआ नहीं था। आठ बजे ही वीडियो आएगी। मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो का टॉपिक बता दो जरा कि किस तरह की वीडियो आप देखना चाहते हो। Thank you for watching. अच्छे से रहिए और हमारी वीडियो को देखते रहिए।